हाय गाइस, आज हम लोग MongoDB क्रैश कोर्स देखने वाले हैं। क्यों आप क्रैश कोर्स देखना चाहेंगे MongoDB का, या फिर क्यों आपको देखना चाहिए और कब देखना चाहिए? अगर आप मर्न स्टैक यानी कि M E R N MERN stack या मीन स्टैक या M E V N stack, इन तीनों में से किसी भी स्टैक को फॉलो करके अगर आप अपना करियर बनाना चाहते हैं तो उस केस में आप MongoDB का ये क्रैश कोर्स देखना चाहेंगे या फिर आपको देखना चाहिए। इससे आपको MongoDB में इतनी जानकारी मिल जाएगी कि आप इन इन इनमें से किसी भी स्टैक में काम कर सकते हैं। थोड़ा सा और डिटेल में बताता हूँ इन स्टैक के बारे में, जैसे कि एम ई आर एन को हम लोग कहते हैं MongoDB, Express JS, React JS और Node JS। इन सब को कंबाइन करके हम लोग एक बहुत ही बढ़िया सा, जैसा चाहे वैसा आप कमर्शियल वेब एप्लीकेशन बना सकते हैं, फुल्ली फंक्शनल। या फिर आप कुछ लोग मीन को भी फॉलो करते हैं, MongoDB जिसमें होता है, Express JS होता है, एंगुलर JS होता है और Node JS होता है, तो इसको भी फॉलो करते हैं। कुछ लोग आजकल फॉलो करने लगे हैं एम ई वी एन, जिसमें MongoDB, Express JS और व्यू JS होता है और Node JS होता है। तो इन तीनों में से किसी में भी अगर आपको करियर बनाना है या फिर आप सीखना चाहते हैं, इन तीनों में से किसी भी स्टैक को अगर आप सीखना चाहते हैं तो MongoDB एक कॉमन है जो कि आपको सीखना चाहिए। तो MongoDB का ये क्रैश कोर्स इसी पर है कि अगर आपको इनमें से किसी को भी फॉलो करना है फिर आप MongoDB के बारे में जानकारी चाहते हैं तो आप इस क्रैश कोर्स को आगे फॉलो कर सकते हैं। Introduction to MongoDB. MongoDB is a document database designed for ease of development and scaling. तो MongoDB document database designed for ease of development and scaling. Development और स्केलिंग में ईजी पड़े इसीलिए ये क्या है, एक Document Database डिजाइंड। ये नो एसक्यूएल सिस्टम Database है। नो एसक्यूएल का मतलब ये होता है कि इसमें रोज और कॉलम नहीं होते हैं। यहाँ पर जो Database हमारा बनेगा उस पर रोज और कॉलम आपको देखने को नहीं मिलेंगे। और इस Database में जो डॉक्यूमेंट्स स्टोर होते हैं वह होते हैं बीसोन फॉर्मेट में। बीसोन को हम लोग कहते हैं बाइनरी स्टाइल जेसन Document. तो जेसन अगर आपने देखा होगा, जेसन का जिस तरीके से हम लोग डेटा क्रिएट करते हैं बिल्कुल वैसे ही होता है बीसोन भी, बट ये जेसन एक्चुअली में नहीं होता, ये बाइनरी स्टाइल जेसन होता है या फिर जेसन स्टाइल आप इसको Document कह सकते हैं, जिसको हम लोग बीसोन यहाँ पर कहते हैं। तो इसको अलग से, बीसोन को अलग से सीखने की आपको आवश्यकता नहीं है। अगर आप जेसन जानते हैं तो आप आसानी से काम कर सकते हैं। जेसन अगर नहीं भी जानते हैं तो भी आप इसको इसी में देख कर के लिखना कैसे होता है उसका आसानी से समझ सकते हैं। इसमें बीसोन में क्या होता है कि आपको अलग अलग डेटा टाइप्स मिल जाता है। आप अलग अलग data type, string data type, integer, ये सारे डेटा टाइप्स में आप अपने डेटा को डिफाइन कर सकते हैं। एक एग्जांपल दिखाता हूँ कि MongoDB में हमारा जो डेटा रहेगा वह किस तरीके से होता है। यहाँ पर आपको बीसोन भी ये देखने को मिलेगा, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं आप। आईडी में ये ऑटो ऑटो जनरेट होता है आईडी, तो ये आपको कुछ इस तरीके से देखिएगा। हेक्साडेसिमल में ये इसका नंबर होता है, वैल्यू होता है। फिर नेम में सोनम लिखा, एज में ट्वेंटी सेवन लिखा, हॉबीज़ लिखा, फिर सिटी लिखा, is login लिखा। और इसमें आप देख सकते हैं कि डेटा टाइप हमने अलग अलग दिया हुआ है। जैसे एज के लिए हमने इंटीजर वैल्यू दिया हुआ है, is login के लिए हमने बुलियन डेटा टाइप दिया हुआ है, फिर एज के लिए हमारा इंटीजर है, नेम में हमारा स्ट्रिंग है, आईडी में हमारा ऑब्जेक्ट आईडी आपको दिखाई दे रहा होगा, और हॉबीज़ में हमने एरे दिया हुआ है। तो इस तरीके से अलग अलग डेटा टाइप यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं।
तो ये एक हमारा Document हो गया हमारे MongoDB के लिए, और ये बीसॉन फॉर्मेट का है, ऐसा आप कह सकते हैं। थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं इसको, इस MongoDB को अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। और ये जो हमने एग्जांपल देखा इसको थोड़ा सा और डीपली समझते हैं, जिस क्योंकि यही हमें आगे लेकर चलना पड़ेगा। ये जो हमारा कोड यहाँ पर लिखा गया है इसको, तो इसके एक एक पार्ट को समझना बेहद ही ज़्यादा ज़रूरी है प्रैक्टिकल देखने से पहले। और देखिए ये पूरा स्ट्रक्चर आपको MongoDB में किस तरीके से मिलता है, आपको धीरे धीरे चीज़ें कॉन्सेप्ट क्लियर होती जाएगी। देखिए हमारे पास इस तरीके से हम लोग इसमें डेटा लिखा करते हैं। अगर जैसे कि हम लोग नॉर्मली जो Database हम लोग यूज़ करते हैं, अगर हमने पीएचपी वगैरह सीखा होगा तो हम लोग MySQL use करते हैं, उस पर हम लोग रॉज बनाते हैं और हमने हमें अगर कोई वैल्यू लिखना हो, जैसे नाम में लिखना हो सोनम तो सोनम लिख दिया, एज में ट्वेंटी लिखना तो ट्वेंटी लिख दिया, रोल में लिखना तो रोल लिख दिया। उसी तरीके से यहाँ पर हम लोग इस तरीके से डेटा लिख कर भेजते हैं और हमारा सेव होता है Database पर। तो मान लीजिए कि ये हमारा एक डेटा है, उसी तरीके से एक और ये डेटा हो गया। इसको कहते क्या है टेक्निकली? टेक्निकली हम लोग इसको एक टर्म है Document, तो ये हमारा हमारे Collection का पहला Document हो गया, ये हमारे Collection का दूसरा Document हो गया। और इसमें जो एक एक चीज़ होता है उसको हम लोग फील्ड कहते हैं। फील्ड जो कॉलन के लेफ्ट साइड में है उसे कहते हैं, और फील्ड के लेफ्ट साइड में यानी कि कॉलन के माफ़ कीजिएगा राइट साइड में जो है उसको हम लोग वैल्यू कहते हैं। तो ये फील्ड और वैल्यू का पेयर होता है, इस तरीके से लिखा जाता है। तो ये हमारे फील्ड्स हो गए, ये पूरा एक कर्ली ओपन कर्ली क्लोज एक सेट ऑफ जो हमारे वैल्यूज़ होते हैं, जो फील्ड होते हैं उसको हम लोग Document कहते हैं। और जो एक एक यहाँ पर आप वैल्यूज़ देख रहे हैं इसको हम लोग फील्ड कहते हैं, फील्ड और वैल्यू का पेयर कह सकते हैं। और ये पूरा मिलकर एक बनाता है Collection. तो एक Collection के अंदर में मल्टीपल Document हो सकते हैं और एक Document के अंदर में मल्टीपल फील्ड्स हो सकते हैं, और हर फील्ड फील्ड का अपना अपना डेटा टाइप भी हो सकता है, ये ध्यान में रखना। इसी तरीके से एक और हमने यहाँ पर Document दे दिया, उसके बाद एक और Document दे दिया और ये हमारा Collection टू बन गया। अब इस पूरे को हम लोग एक Database कह सकते हैं। तो इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि एक हमारा Database होगा, उस एक Database के अंदर में मल्टीपल Collection हो सकते हैं और एक Collection के अंदर में मल्टीपल Document होंगे और एक Document के अंदर में मल्टीपल फील्ड हो सकते हैं। थोड़ा सा और इसको समझने की कोशिश कीजिए, मैं आपको थोड़ा सा और अच्छे तरीके से इसको समझाने की कोशिश करता हूँ। कंपेयर करके अगर आप इसको MySQL से कंपेयर करेंगे या फिर RDBMS से कंपेयर करेंगे MongoDB को, तो जो हम लोग वहाँ पर Database सीखते थे, चाहे आपने PHP में सीखा हो या फिर किसी भी चीज़ में सीखा हो, जो हम लोग वहाँ पर Database कहते थे यह MongoDB में अभी भी वह Database ही कहलाएगा। लेकिन MySQL में जो इसको आप टेबल कहा करते थे वह अब Collection कहलाएगा। उसी तरीके से MySQL में जिसको हम लोग रॉ कहते थे वह हमारा यहाँ पर Document कहलाता है, और MySQL में जिसको हम लोग कॉलम कहते थे यहाँ पर वह फील्ड के नाम से जाना जाता है। थोड़ा सा और समझिए इसको, जैसे कि ये हमारा एक Database हो गया, इसका हमने नाम रखा हुआ है स्कूल डीबी। स्कूल डीबी को अब Database, ये हमारा Database का नाम है, तो Database में क्या हो गया, हमारा स्कूल डीबी हो गया। इसमें जो ये MySQL का मैं आपको एग्जांपल दिखा रहा हूँ, मानकर चलते हैं, तो इसमें क्या होता है, जो डेटा होता है टेबल और रॉ के फॉर्म में होता है, टेबल रॉ और कॉलम के फॉर्म में होता है। तो टेबल बना, फिर रॉ और कॉलम के फॉर्म में हमें डेटा मिलता है। जैसे कि आईडी है वन टू, नेम है सोनम राहुल, एज होगा ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी नाइन लिखा हुआ है, और ये हमारे टेबल का नाम हो गया। उस तरीके से एक और टेबल हो सकता है। अभी यही अगर रिप्रेजेंट करें हम लोग MongoDB में तो कैसे करेंगे? तो Database का नाम तो Database जैसे है वैसे रहेगा, स्कूल डीबी जैसा MySQL में था बिल्कुल वैसा ही MongoDB में भी स्कूल डीबी हमने नाम रख दिया हुआ है। लेकिन यहाँ पर जो हमारा Collection होगा वो एक्चुअली में होगा टेबल का नाम। तो टेबल का नाम हमारा अगर आप देखेंगे MySQL में तो स्टूडेंट है। उसी तरीके से यहाँ पर एक स्टूडेंट नाम का हमारा Collection बनेगा और इसके अंदर में मल्टीपल Document होंगे। Document मतलब क्या, मल्टीपल रॉज होंगे। तो इसको कंपेयर करके समझिए तो आपको ईजी पड़ेगा अगर आपने पहले से MySQL वगैरह सीखा है तो, वरना आप नॉर्मली ऐसे भी समझ सकते हैं कि एक Database होता है, एक Database के अंदर में मल्टीपल Collection होते हैं और एक Collection के अंदर में मल्टीपल Document होते हैं और एक Document के अंदर में मल्टीपल फील्ड्स हो सकते हैं। तो ये हमारा MongoDB का एक Database हो गया स्कूल डीबी। स्कूल डीबी के अंदर में ये पहला Collection है हमारा स्टूडेंट नाम का, और इस स्टूडेंट नाम के Collection के अंदर में दो Document हैं जिनके अपने अपने वैल्यूज़ हैं। पहले वाले Document में नेम में है सोनम और एज है ट्वेंटी सेवन, दूसरे तरीके से दूसरे Document में नेम है राहुल और एज है ट्वेंटी नाइन। इस तरीके से इसी का एक दूसरा Collection है कोर्स जिसमें दो Document है। तो चीज़ों को ध्यान से ऑर्गेनाइज करके दिमाग में रखिए जिससे कि आपको टर्म समझने में कन्फ्यूज़न ना हो। दोबारा से बताता हूँ, Database सेम रहता है दोनों में, लेकिन MySQL में जिसे हम लोग टेबल कहते हैं यहाँ पर उसे हम लोग Collection कहते हैं, और MySQL में जिसे हम लोग रॉ कहते हैं MongoDB में हम लोग उसे Document कहते हैं। MySQL में जिसे हम लोग कॉलम कहते हैं MongoDB में हम लोग उसे फील्ड कहते हैं। तो इस तरीके से अगर आप समझ के इसको रखेंगे याद तो आपका आसानी होगी इसको आगे कैरी करने में। बात करते हैं कुछ टर्म की, जैसे कि Database का हमने नाम लिया था तो in MongoDB database hold one or more collection. तो Database के अंदर में वन या एक एक या एक से अधिक कलेक्शंस हो सकते हैं, जो कि हमने अभी देखा था। हमारे Database का नाम था स्कूल डीबी और उसके अंदर में हमारा एक स्टूडेंट नाम का Collection था, दूसरा कोर्स नाम का Collection था। तो एक या एक से अधिक कलेक्शंस हो सकते हैं एक Database के अंदर में, ये हमने देखा। Collection क्या होता है? MongoDB stores document in collection. Collection के अंदर में हम लोग डॉक्यूमेंट्स स्टोर करके रखते हैं। Collections are analogues to table in relational database. तो जो टेबल होता है वही Collection होता है, जो टेबल होता है रिलेशनल Database में वही यहाँ पर Collection कहा जाता है MongoDB में, ये यहाँ पर कहा जाता है। और Collection के अंदर में हम लोग क्या रखते हैं, डॉक्यूमेंट्स रखते हैं। तो Document क्या होता है? और document is a set of key value pair. The document is the document in a single collection do not need to have the same set of fields and the data type for a field can differ across document within a collection. तो यहाँ पर ये कहा जाता है कि जो Document होता है वह की वैल्यू का पेयर होता है और सिंगल Collection में Document का सेम सेट होना ज़रूरी नहीं है, यानी कि ऐसा नहीं है कि तीन फील्ड पहले वाले Document में है तो तीन फील्ड दूसरे वाले Document में भी हो, ऐसा ज़रूरी नहीं हो, डिफर कर सकता है और साथ में डेटा टाइप भी डिफर कर सकता है। ये इसमें चलता है जब हम लोग MongoDB की बात करते हैं तब। तो तीनों ही टर्म आपके अच्छे तरीके से क्लियर हो गए होंगे होपफुली। अभी कुछ चीज़ें और बात कर लेते हैं। MongoDB Deployment Options हमारे पास क्या क्या है। लोकली होस्टेड डिप्लॉयमेंट हमारे पास है MongoDB कम्युनिटी, और दूसरा है MongoDB enterprise advance. MongoDB community free है, उसका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। MongoDB enterprise advance paid version है इसका, जिसके लिए आपको पैसे पे करने पड़ती है। इसका क्लाउड होस्टेड डिप्लॉयमेंट भी है, जिसे हम लोग MongoDB एटलस कहते हैं। तो यहाँ पर हम लोग जो देखेंगे एग्जाम्पल अपना सब कुछ वो देखेंगे MongoDB कम्युनिटी पे, जो कि फ्री है, और इसको इंस्टॉल करके हम लोग आसानी से काम कर पाएंगे। कुछ टर्म्स और देख लीजिए, टेक्निकल टर्म्स है, जैसे Mongo का क्या होता है meaning. Mongo is the command line shell that connects to a specific instance of Mongod. तो Mongod के इंस्टेंस से कनेक्ट होता है कौन? Mongo। Mongo क्या है? कमांड लाइन शेल है, जिसपे हम लोग अपना क्वेरीज लिखकर रन कर सकते हैं। When you run Mongo with no parameters, it defaults to connecting to the local host on port 27017। जिसे आप Mongo लिखकर इंटर करेंगे अपने कमांड प्रॉम्प्ट में, तो जब Mongo आपका रन करेगा तो वह कनेक्ट करेगा लोकल होस्ट में पोर्ट नंबर 27017, बाय डिफ़ॉल्ट ये सेट रहता है। उसी तरीके से Mongo D क्या है? Mongo D is the primary daemon process for the MongoDB system. It handles data request, manages data access and perform background management operations. तो Mongo D क्या है? Mongo D को हम लोग प्राइमरी डीमन प्रोसेस कहते हैं MongoDB सिस्टम का। ये क्या हैंडल करता है? ये हैंडल करता है डेटा रिक्वेस्ट और मैनेज करता है डेटा एक्सेस को और बैकग्राउंड मैनेजमेंट ऑपरेशन को परफॉर्म करता है। इसी तरीके से एक होता है Mongo S। तो Mongo S for a sharded cluster, the Mongo S instance provide the interface between client application and sharded cluster. The Mongo S instance route queries and write operation to the shards. From the perspective of the application, a Mongo S instance behave identically to any other MongoDB instance. तो ये एक इंटरफेस का काम करता है बिटवीन क्लाइंट एंड क्लस्टर। वही उसी तरीके से Mongo SH देखिए, Mongo SH एक नया टर्म ऐड हुआ है MongoDB में। MongoDB shell Mongo SH is a fully functional JavaScript and Node JS, जो कि 14.x में आया हुआ है, wrapper environment for interacting with MongoDB deployments. You can use MongoDB shell to test queries and operations directly with your database. तो MongoDB SH शेल है एक जिसमें हम लोग अपनी क्वेरीज को लिख सकते हैं, जो MongoDB के क्वेरीज होंगे, जो ऑपरेशन होंगे, उसको परफॉर्म कर सकते हैं। पहले हम लोग Mongo का यूज़ क्या करते थे, Mongo का यूज़ करके हम लोग अपना काम कर लेते थे, बट अब MongoDB ऑफिशियली कहता है कि आप उसका मत यूज़ कीजिए, आप जो हम लोगों ने नया शेल बनाया हुआ है Mongo SH, आप उसका यूज़ कीजिए और उसमें अपने जो MongoDB का आपको जो टेस्टिंग करना है क्वेरीज का, या फिर जो भी ऑपरेशन आपको परफॉर्म करना है Database में, वो सारे काम आप Mongo SH में कर सकते हैं, जो कि हम लोग करेंगे। और एक हम लोग देखेंगे कैसे इसको इंस्टॉल करना है और बाकी सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। तो थ्योरी काफ़ी ज़्यादा हो गया, पंद्रह मिनट तक हमने थ्योरी देखा, जो बेसिक टर्म्स थे उससे हम लोग अभी तक परिचित हो चुके हैं। अब मैं आपको डायरेक्टली टर्मिनल में पहले इसको इंस्टॉल करेंगे हम लोग, जाहिर सी बात है, पहले इंस्टॉल करने का प्रोसेस मैं आपको पूरा बताऊंगा। उसके बाद हम लोग इसके टर्मिनल में जाएंगे और अपना जो क्वेरीज उसको रन करना सीखेंगे, कैसे Database क्रिएट करते हैं आप, कैसे Database को लिस्ट करके देखेंगे कि कौन कौन सा Database आपके पास है, Current Database आपका कौन सा है, Database में कैसे स्विच करना है एक Database से दूसरे Database में, Database को डिलीट करना होता है कैसे करेंगे, Collection को कैसे क्रिएट करते हैं, यानी कि Collection मीन्स MySQL में उसी को हम लोग टेबल कहते हैं, तो टेबल कैसे क्रिएट करते हैं, यानी कि MongoDB में Collection उसको बोलेंगे हम लोग टेक्निकली। तो कैसे आप Collection क्रिएट करेंगे, Collection का पूरा लिस्ट आप कैसे देखेंगे, कौन कौन सा Collection आपके पास है, अगर रूल डिफाइन करना हो Collection को क्रिएट करते वक्त तो उसको कैसे डिफाइन करेंगे, अगर रूल्स आपको देखने हो कि इस Collection का क्या क्या रूल हमने डिफाइन किया है कि ये इंटीजर होना चाहिए, ये इतने नंबर इतने करेक्टर का होना चाहिए, ये सारी चीज़ें तो कैसे देखेंगे। अगर आप किसी Collection को डिलीट करना चाहें तो कैसे करेंगे। अगर Collection के अंदर आपने Document बनाया, Document मतलब क्या, रॉज, यानी कि डेटा हम लोग वहाँ पर रखेंगे अपना, जैसे नाम हो गया, एज हो गया, कुछ भी, तो उसको कैसे, उस डेटा को कैसे फेच करते हैं। अगर कोई डेटा आपको इंसर्ट करना हो कैसे करेंगे, सिंगल इंसर्ट करना हो कैसे करेंगे, मल्टीपल इंसर्ट करना हो कैसे करेंगे, Document अगर एक रिट्रीव करना है यानी कि एक डेटा रिट्रीव करना है तो कैसे करेंगे, मल्टीपल रिट्रीव करना तो कैसे करेंगे, डिलीट कैसे करेंगे, अपडेट कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, लेकिन धीरे धीरे। पहले इसको इंस्टॉल करने की बारी है, उसके बाद ही हम लोग बाकी सारे काम कर पाएंगे। MongoDB Download करने के लिए आप गूगल में सर्च कीजिए MongoDB लिखकर, फिर आपको ऑफिशियल WebSite इसकी मिल जाएगी, इसको ओपन कीजिएगा mongodb.com। इसका इंट्रोडक्शन आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। प्रोडक्ट्स में जाना है, प्रोडक्ट्स में जाने के बाद आपको कम्युनिटी एडिशन में जाना है। इसका एक इंटरप्राइज और एडवांस भी है और एक कम्युनिटी एडिशन भी। कम्युनिटी एडिशन आपको फ्री में मिल जाएगा और इंटरप्राइजेज जो है आपको उसका लिए आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो हम लोग कम्युनिटी एडिशन देखेंगे जो कि फ्री है और इसी से हमारा सारा काम हो जाएगा। तो कम्युनिटी एडिशन में आना और यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर यहाँ पर आप जैसे आप क्लिक कीजिएगा वैसे आपको देखिए ऑन ये जो MongoDB लोकली है इस पर आपको सिलेक्ट करना है। अगर ये सिलेक्ट नहीं है तो इसको सिलेक्ट करना है। उसके बाद जो हमारा ये कम्युनिटी सर्वर है, ये यहाँ पर जो लिखा हुआ है ये वाला, ये आपको एक्सपेंड ऑटोमेटिकली वैसे हो होकर मिल जाता है, बट इन केस अगर नहीं रहा तो आपको MongoDB लोकली इसको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको community server MongoDB community server इस पर आना है और यहाँ से जो भी लेटेस्ट वर्जन होगा, जो जैसे कि अभी के लिए 5.0.3 है तो मैं इसको डाउनलोड कर रहा हूँ। इसमें कौन सा प्लेटफॉर्म, विंडोज़ है, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम मैक है, क्या है, आप उसको चूज़ कर लीजिएगा यहाँ से।
उसके बाद यहाँ पर आपको विंडोज़ के लिए दो चीज़, दो पैकेज मिलता है, एक एम एस आई और दूसरा जिप। तो जिप फाइल मुझे नहीं करना, मुझे एम एस आई करना है, यानी कि इंस्टॉलर मुझे करना है, तो मैंने एम एस आई में सेलेक्ट किया और सिंपली डाउनलोड में क्लिक करना है। जैसे डाउनलोड में क्लिक करेंगे आपका डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। ये दो सौ पचहत्तर एम बी का है अभी के लिए, five point zero point three जो वर्जन है वह। इसको मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो इसको मैं कर देता हूँ कैंसिल और इस ब्राउज़र को भी हम लोग नीचे कर देते हैं। जो डाउनलोड किया हुआ हमारा फाइल है इंस्टॉलर, वो हमारा यहाँ पर है, देख सकते हैं, जिससे कि मैंने यहाँ पर डाउनलोड करके रखा। इस पर राइट क्लिक कीजिए और इंस्टॉल में क्लिक कीजिए। इससे आपका डाउनलोड होने का प्रोसेस शुरू शुरू हो जाएगा। यहाँ पर ज़्यादा कुछ करना होता नहीं है, आप बस नेक्स्ट यहाँ पर एक्सेप्ट कीजिए एग्रीमेंट को, नेक्स्ट फिर से क्लिक करना है और यहाँ पर कंप्लीट में क्लिक करना है। देन यहाँ से आप सारी चीज़ें सेम रहने दीजिए। देखिए कि आपका डेटा डायरेक्टरी जो होगा वो कहाँ क्रिएट होगा, प्रोग्राम फाइल्स के अंदर, MongoDB के अंदर सर्वर नाम का एक फोल्डर बनेगा, फिर 5.0 और उसके अंदर में आपका डेटा डायरेक्टरी बनेगा। उसी तरीके से लॉग डायरेक्टरी आपका कहाँ बनेगा, इस पाथ पे लॉग डायरेक्टरी आपका बनने वाला है। सर्वर का नाम क्या होगा, MongoDB। तो ये सारी चीज़ें अगर आप पढ़ लीजिए ताकि आपको भविष्य में अगर कभी जरूरत पड़े तो इस सब चीज़ों को आप इस्तेमाल कर सकें। सिंपली नेक्स्ट में क्लिक करते हैं और ये कह कि कह रहा है कि Install MongoDB कंपास। तो MongoDB कंपास एक जी यू आई है MongoDB का ही। इसको हम लोग क्या करते हैं, इंस्टॉल, इसको चेक रहने देते हैं। आप अनचेक भी इसको कर सकते हैं, फिर आपको ये जो एक टूल है नहीं मिलेगा। मैं चाहता हूँ इसको चेक रहना और ये भी हमारा इंस्टॉल हो जाए साथ में, तो अच्छी बात है, ये भी हम लोग कभी देख लेंगे। तो मैंने इसमें नेक्स्ट में क्लिक किया और इंस्टॉल में क्लिक करना है और इससे हमारा सारी चीज़ें हमारी इंस्टॉल होनी शुरू हो जाएंगी। थोड़ा सा वक्त लगेगा और ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं ये कंपास को इंस्टॉल कर रहा है, तो इसके लिए ये कह रहा है कि फ्यू मिनट्स लगेगा। तो कंपास को इंस्टॉल करने में ये थोड़ा सा समय ले सकता है बिकॉज ये नेटवर्क से डाउनलोड करता है और इंस्टॉल करता है। तो उसके लिए आपके पास इंटरनेट कनेक्शन रहना चाहिए, तो उस तभी आपका कंपास यहाँ पर इंस्टॉल हो पाएगा। कंपास आप अलग से भी डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं वैसे, बट मैंने साथ में कर लिया। देखिए ये हमारा अभी MongoDB इंस्टॉल हो चुका है सक्सेसफुली और फिनिश का हमें यहाँ पर मिल जाता है फिनिश करने का ऑप्शन। उसके बाद ये welcome to MongoDB Compass में बताता है कि ये कंपास हमारा अभी ओपन हो चुका है। तो ये सारी चीज़ें मुझे कुछ करनी नहीं, आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कि ये किस किस तरीके से आपको दिखाएगा। तो इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। ये कंपास है हमारा जी आई, इसके बारे में अभी हमें देखना भी नहीं है। गेट स्टार्टेड में अगर मैं क्लिक कर दूँ आप लोगों के लिए, तो ये कहता है कि आप इनेबल करना चाहते हैं प्रोडक्ट फीडबैक टूल, प्रोडक्ट ये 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 this that this that, start using यहाँ पर क्लिक करते हैं और ये हमारा कंपास है। ये MongoDB नहीं है, MongoDB का एक टूल है, G U I graphical user interface का टूल है, जिससे हम लोग MongoDB का काम कर सकते हैं ग्राफिकली, यानी कि क्लिक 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 करके। वह टूल है ये MongoDB कंपास। तो इससे हमें अभी कोई काम नहीं, इसको हम लोग कर देते हैं क्लोज। और हमारा जो अभी काम है वह होगा शेल में, MongoDB के शेल में, जो हमने अभी डाउनलोड किया हुआ है और इंस्टॉल किया हुआ है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग देखते हैं कि हमारा कमांड प्रॉम्प्ट में ये हमारा ओपन होता है या नहीं। उसके लिए हम लोग कमांड प्रॉम्प्ट पहले ओपन कर लेते हैं। यहाँ से मैंने सी एम डी ओपन किया और यहाँ पर मुझे लिखना है Mongo.
Mongo लिख कर मैं एंटर प्रेस करूँ तो ये कहता है कि Mongo is not recognised as an internal और एक्सटर्नल कमांड। तो मैं इसका पाथ सेट करना पड़ेगा तभी ये रिकॉग्नाइज कर पाएगा। तो चलिए इसका पाथ सेट करते हैं। ये हमारा इंस्टॉल कहाँ हुआ था, सी ड्राइव में। यहाँ से प्रोग्राम फाइल्स में जाना है। Then यहाँ पर MongoDB करके हमारा होगा, देखिए MongoDB, then server, then 5.0, then bin, यहाँ पर जाना है और यहीं पर आपको देखिए Mongo मिल जाएगा, Mongo D मिल जाएगा और Mongo S मिल जाएगा। तो हमें इस बिन फोल्डर का जो पाथ है इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद अपने सिस्टम के दिस पीसी में जाना, राइट क्लिक कीजिए प्रॉपर्टीज़ में, फिर यहाँ से एडवांस सिस्टम सेटिंग, देन यहाँ से अगर आपका कंप्यूटर नेम में सेलेक्ट हो इस टैब में तो आपको एडवांस टैब में सेलेक्ट करना है। देन यहाँ से इन्वायरमेंट वेरिएबल्स और यहाँ पर पाथ को चूज़ करना है। पाथ को चूज़ करने के बाद एडिट में क्लिक कीजिए। एडिट में क्लिक करने के बाद न्यू में, और यहाँ पर जो आपने कॉपी किया था उसको पेस्ट कर दीजिए। MongoDB का हमारा पाथ बिन पाथ जो है यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद इसको ओके कीजिए, उसके फिर से इसको ओके करना है, फिर यहाँ पर ओके करना है, देन इसको क्लोज कर दीजिए। देन वापस से CMD ओपन करते हैं तो यहाँ पर आते हैं, देन CMD लिख कर इंटर प्रेस करते हैं और यहाँ पर हम लोग देखते हैं, इसको फ्रेशिंग कर देता हूँ और यहाँ पर लिखना है आपको Mongo, Mongo लिख इंटर प्रेस कीजिएगा। अब आपको नॉट रिकॉग्नाइज्ड का एरर नहीं मिलेगा, उसके बजाय आपको Mongo लिखने पर Mongo शेल का वर्जन मिल जाएगा और ये कनेक्टिंग कर कनेक्ट करके भी आपको इसका शेल ओपन करके देगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप यहाँ पर कमांड कर सकते हैं MongoDB का, जैसे शो DBS, कौन कौन से भी डेटा इसमें डेटाबेसेस हैं वो सारे यहाँ पर लिस्ट करके दिखा देगा। ये सारे डिफ़ॉल्ट हमें मिल जाते हैं। तो हमारा ये रन कर रहा है। अभी कुछ चीज़ें मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पर, जैसे कि अभी ये क्या कहता है, अभी इस वर्जन में 5.0.3 वर्जन में ये क्या कह रहा है कि Mongo shell has been deprecate, ये डेप्रिकेट कर दिया, Mongo shell has been deprecated. तो Mongo Mongo शेल जो हम लोग अभी देख रहे हैं ये वाला, ये डेप्रिकेट कर दिया गया है और ये अपकमिंग रिलीज़ में रिमूव कर दिया जाएगा। तो इसको देखने से फ़ा, फ़ायदा नहीं है हमारा। जो ये कह रहा है कि मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप Mongo SH यूज़ करना शुरू कर दीजिए। हम लोग जो भी करेंगे Mongo SH में करेंगे बजाय इस Mongo शेल में यूज़ करने के। Mongo शेल आपको अलग से इंस्टॉल करना पड़ेगा, ये बाय डिफ़ॉल्ट अभी इसके साथ नहीं आता है। इसको इंस्टॉल करने का जो तरीका है, इंस्ट्रक्शन, वो यहाँ पर दिया गया है, बट मैं आपको बता देता हूँ ईजी आसान तरीके से इसको पढ़ने की आपको आवश्यकता नहीं है। पहले तो आपको ये इंस्टॉल कर लेना है और ये पूरा प्रोसेस यहाँ तक जो आपने फॉलो किया वही आपको कर लेना है। उसके बाद अभी अगर हम लोग Mongo SH लिख के इसमें इसका क्विट कर देते हैं सबसे पहले तो क्विट इसको करके हम लोग इससे बाहर आते हैं, क्विट लिख कर इससे बाहर आते हैं। अभी हम अगर Mongo SH लिखें, Mongo SH, तो ये नॉट रिकॉग्नाइज्ड हमें बताएगा बिकॉज ये इंस्टॉल नहीं है इसी वजह से। इसको क्लोज करते हैं और हम लोग वापस से आते हैं Mongo की WebSite पे, जो कि यहाँ पर है। हमने यहाँ से किया हुआ था इसको download, Mongo DB community server, यहाँ से Mongo SH आपको कहाँ से मिलेगा, Mongo SH आपको यहाँ टूल्स में, इस वाले में क्लिक कीजिएगा, टूल्स में बूस्ट प्रोडक्टिविटी, यहाँ पर क्लिक करने से Mongo शेल आप देख, MongoDB शेल आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इससे हमें Mongo SH मिल जाएगा। अगर आप उस इंस्ट्रक्शन को देखना चाहते हैं, मैं आपको वह इंस्ट्रक्शन एक बार दिखा देता हूँ।
देखिए वो जो इंस्ट्रक्शन था कॉपी लिंक वहाँ बता रहा था, उसको मैंने कॉपी कर लिया था। देखिए मैंने इसको पेस्ट किया और हमें ये देखने को मिलता है। ये कहता है कि Install Mongo एस एच कैसे इंस्टॉल करना है, इसके लिए क्या क्या पहले से आपके पास होना चाहिए। आपके पास जो हमने MongoDB इंस्टॉल किया वो आपके पास होना चाहिए। और यहाँ पर बहुत सारी और जानकारी ये देता है, बट इतना सब कुछ आपको देखने की आवश्यकता नहीं है। आपको ये सिंपली कहेगा कि आप जिप डाउनलोड कर लीजिए या फिर MongoDB का इंस्टॉलेशन, दोनों में से कोई एक। फिर आपको पाथ भी सेट करना है और नेक्स्ट नेक्स्ट करेंगे तो हमें और सारी जानकारी यहाँ से मिलती जाएगी। बट इसको डाउनलोड करने का जो यहाँ पर देखिए ये डाउनलोड करने का तरीका I think यहाँ पर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये हमें वहीं पर लेके जाएगा MongoDB शेल में। तो यहीं पर मैं बस यहाँ से आपको यहाँ मैंने टूल्स में क्लिक करके आपको दिखाया था और ये हमें डायरेक्टली इस जगह पहुँचा देता। तो कोई नहीं, हम लोग जैसे भी चाहें यहाँ पर आते हैं और one point one point one point zero यहाँ पर, और यहाँ पर डाउनलोड में क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको थर्टी नाइन एम बी का है मात्र, इसको हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं स्टार्ट डाउनलोड में क्लिक करके। ये देखिए Mongo एस एच मैंने यहाँ डाउनलोड कर लिया, इसको राइट क्लिक करते हैं और इंस्टॉल में क्लिक करते हैं। और ये छोटा सा है, बहुत जल्दी ईजी हमारा हो जाएगा इंस्टॉल। देखिए ये कहता है कि जस्ट फॉर you, क्या आप सिर्फ एक स्पेसिफिक यूज़र के लिए करना चाहते हैं या फिर सभी के लिए करना है। मैं सभी के लिए करना चाहता हूँ, इसको अनचेक कर देता हूँ। और ये हमारा इंस्टॉल कहाँ होगा, प्रोग्राम फाइल्स में Mongo एस एच नाम के फोल्डर के अंदर में। तो इसको नेक्स्ट में क्लिक करते हैं, इंस्टॉल में क्लिक करते हैं और थोड़ा सा समय लेगा और ये हमारे लिए इंस्टॉल करके हमें दे देगा। चलिए ये इंस्टॉल हो चुका है, अभी इसको फिनिश करते हैं, इसको भी क्लोज कर देता हूँ और वापस से सी एम डी ओपन करके देखते हैं कि ये हमारा काम कर रहा है नहीं। तो यहाँ पर आते हैं, सी एम डी ओपन करते हैं और यहाँ पर आपको लिखना है Mongo एस एच, लिख इंटर प्रेस कीजिए और देखिए ये हमारा शेल, अभी Mongo एस एच का शेल हमारा यहाँ पर स्टार्ट हो गया, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये कनेक्ट वगैरह सब कुछ करके हमें दे रहा है। ये कह रहा है कि MongoDB आप कौन सा वर्जन यूज़ कर रहे हैं ये, और ये कह रहा है कि Mongo, ये तो कुछ अलग ही कलर में लिखा हुआ है। हम लोग ब्लैक स्क्रीन में देखते हैं तो हमें ये और क्लियर नज़र आता है, बट वाइट स्क्रीन की वजह से येलो हमारा ये दिख नहीं रहा। तो इसको क्या करते हैं, इसको आपको कॉपी करके कहीं और दिखा देता हूँ। कॉपी कर लिया और नोटपैड ओपन करके दिखा देता हूँ। हम लोग नोटपैड यहाँ पर पेस्ट करते हैं, वहाँ लिखा क्या हो बस मैं वो दिखाना चाहता हूँ कि Mongo एस एच हम लोग यूज़ कर रहे हैं वन पॉइंट वन पॉइंट ज़ीरो, तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है जी, बाकी सारे काम आप जो MongoDB के शेल में करते थे वही आप Mongo एस एच में भी कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हम लोग लिखें जैसे कि शो डी बी एस, तो ये भी हमें वही सारी चीज़ें दिखाएगा। देखिए यहाँ पर ये दिखा रहा है, मुझे इसको ब्लैक करना पड़ेगा because तभी हमें ये सारी चीज़ें दिखाएगा मतलब बढ़िया तरीके से। तो मैं इसको करता हूँ क्लोज़ यहाँ पर, ठीक है। देखिए इसको मैंने ब्लैक स्क्रीन में भी ओपन कर दिया आप लोगों के लिए, और यहाँ पर वापस से मैं आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पर लिखना Mongo Mongo एस एच और इंटरप्रेस करते हैं और देखिए अब हमें क्लीन जो येलो कलर का था वो भी हमें साफ साफ दिखाई देता है।
तो ये है हमारा कनेक्टिंग टू और ये सारी चीज़ें हमें दिखाई देती है। हम लोग इसमें टेस्ट में मैं आपको कमांड करके दिखा रहा था कि शो DBS करके आप इसमें भी Database देख सकते हैं। जैसे कि आप ये देख सकते हैं हमारे पास जो डिफ़ॉल्ट Database है वो हमें यहाँ पर दिखाई देता है। तो आप मोंगो वाले जो डिफ़ॉल्ट शेल जो कि डेप्रिकेट होने वाला है यानी कि रिमूव होने वाला, उसका आप यूज़ कीजिए या फिर आप मोंगो एसएच का यूज़ कीजिए। दोनों में से किसी का भी आप इस्तेमाल करें, आपका कमांड वही रहेगा और वही सारी चीज़ें जो क्वेरीज करने की हमारी होती हैं वो सारी चीज़ें सेम रहेगी दोनों में ही। ये क्या है मोंगो एसएच क्या है, ये है क्या? ये एक टूल है, शेल टूल है एक, जहाँ पर हम लोग अपने कमांड्स को लिख सकते हैं। जो हमारा Database क्वेरीज होता है उसको लिख कर यहाँ पर Database के ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं। एक टूल है ये, ठीक है। चाहे वो आप मोंगो एसएच यूज़ कर रहे हो या फिर आप नॉर्मल सा मोंगो यूज़ कर रहे हो, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। उसको सी एम डी में ओपन करते हैं वापस से वाइट वाले में ही, और यहाँ पर सब आपको लिखना होता है मोंगो। तो आप ये यूज़ करें मोंगो या फिर मोंगो एसएच, दोनों ही क्या है, शेल है, टर्मिनल है। ये हमारा पुराना है, मोंगो लिखने पर जो हमारा टर्मिनल आता है ये पुराना, ये रिमूव कर दिया जाएगा। और ये जो मोंगो एसएच है ये नया है और यही रहेगा और यही कह रहा है कि आपको भविष्य में यही यूज़ करना चाहिए। तो ये दो चीज़ें ध्यान में रखिए। और हम लोग जब भी यूज़ करेंगे मोंगो एसएच ही यूज़ करने वाले हैं। डाउनलोड इंस्टॉल वगैरह हमने सब कुछ कर लिया। अब मैं आपको कमांड्स यहाँ पर ओपन कमांड ओपन करके टर्मिनल में ओपन करके जो शेल है हमारा MongoDB का उसको ओपन करके मैं आपको यहाँ पर सारी क्वेरीज रन करके परफॉर्म करके सारी चीज़ें आपको दिखाऊंगा और ये आपको सीखना। अभी सिर्फ MongoDB में ही बात चल रही है और किसी भी चीज़ में नहीं। तो MongoDB के शेल का शेल हम लोग ओपन करते हैं और देखते हैं कि कैसे सारी चीज़ें होती हैं। हम लोग CMD ओपन करेंगे। मैं ऐसे CMD एक इंटरप्रेस करता हूँ। देखिए हमारा CMD हो गया और यहाँ पर चीज़ें हमारी, जैसे कि हमें यहाँ पर क्या लिखना है, Mongo shell Mongo SH on करने के लिए, टर्न ऑन करने के लिए मोंगो SH लिख कर इंटरप्रेस कीजिए और मोंगो SH हमारा टर्मिनल ओपन हो जाएगा। फिर आप यहाँ पर अपना जो क्वेरीज है उसको परफॉर्म कर सकते हैं। तो अभी मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ कि आपको Database अगर दिखाना हो कि कौन कौन सा Database आपके अभी सिस्टम में क्रिएट है तो कैसे देखेंगे वह देखिए। इसके लिए आपको लिखना पड़ता है D B S show D B S। आप चाहें तो इसको लिख सकते हैं, नोट कर सकते हैं, हालांकि मैं इसको लिख कर PPT में दे दूंगा। तो शो DBS जैसे आप इसको लिख कर इंटरप्रेस करेंगे तो अभी हमारे पास बाय डिफ़ॉल्ट ये तीन Database में क्रिएट होकर मिलते हैं, एडमिन, कॉन्फिग और लोकल। अब चलिए दिखाता हूँ कि आप अपना खुद का Database कैसे क्रिएट करें। तो Database खुद का क्रिएट करने के लिए आपको लिखना है यूज़, उसके बाद जो भी Database का नाम रखना चाहें वो आप रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर नाम रखता हूँ माई न्यू DB, ये रखा, या फिर आप इसमें Database का नाम रख सकते हैं। जैसे हमने जो एग्जांपल देखा था वो स्कूल DB ये रखा और मैं इंटरप्रेस किया। तो आप देख सकते हैं switched to DB school DB। तो ये क्या करता है, ये क्रिएट भी कर दिया, अगर ये नहीं हुए तो ये क्रिएट भी कर देता है और इसमें स्विच भी कर देता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अब आप स्कूल DB में हैं, पहले ये टेस्ट में था, बाय डिफ़ॉल्ट ये टेस्ट में रखता है आपको, बट अब आप चूंकि आपने एक नया Database क्रिएट किया तो ये इसमें आपको क्रिएट कर दिया और इसमें स्विच भी कर दिया। अभी अगर हम लोग यहाँ पर DBS लिखेंगे शो DBS, जिसका काम है Database के लिस्ट को दिखाना। तो अब यहाँ पर अपना जो अभी आपने क्रिएट किया स्कूल डीबी, वह आप यहाँ पर नहीं देख पाएंगे। देखिए यहाँ पर तो MongoDB में क्या कहा जाता है कि आपका Database आपको यहाँ पर नहीं दिखेगा जब तक आप अपने इस Database में कोई Collection और Document क्रिएट नहीं कर देते हैं तब तक। तो अभी हमारा ये दिखेगा नहीं, जब हम लोग Collection और Document क्रिएट कर लेंगे उसके बाद ये हमारा यहाँ पर लिस्ट होकर दिखने, अभी तीन दिख रहा है बाय डिफ़ॉल्ट, लेकिन ये हमारा हमने क्रिएट किया ये नहीं दिख रहा, लेकिन बाद में दिखने लगेगा जब हम लोग Collection और Document इसमें क्रिएट कर लेंगे तब। तो अभी के लिए हमारा हमने दो चीज़ें देखी, एक तो लिस्ट करना कि कौन कौन सा Database है हमारे पास, दूसरा Database को क्रिएट करना। अभी तीसरा देखिए कि Current Database हमारा कौन सा है वह देखना। तो Current Database हमें एक तो यहाँ से पता चल जा रहा है कि हमारा ये Database है, मगर फिर भी अगर आप देखना चाहें तो आपको सिंपली डीबी लिखना होता है, इंटर प्रेस कीजिए और एक बता देगा आप किस Database में अभी मौजूद, किस Database का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आप स्कूल डीबी का यूज़ कर रहे हैं। अगर आपको स्विच करना हो Database, एक Database में, जैसे कि मैं अभी स्कूल डीबी में हूँ, मुझे वापस से जाना है टेस्ट वाले डीबी में, या फिर लोकल में जाना है, फिर कॉन्फ़िग में, या फिर एडमिन में जाना है, तो कैसे जाऊँगा? उसके लिए आपको लिखना होता है यूज़, और यहाँ पर टेस्ट लिख देता हूँ, टेस्ट में चले जाएंगे और इंटर प्रेस किया तो हम लोग देखिए स्विच टू डीबी। इसी सेम का हमने यूज़ किया था जब हम लोग क्रिएट कर रहे थे Database तब। तो ध्यान रखिएगा कि यूज़ जो होता है वह दो काम करता है। एक, अगर Database, जो Database का नाम आपने इसको दिया है अगर वह नहीं है तो उसको क्रिएट करके स्विच कर देगा, अदरवाइज अगर जो अपने Database का नाम दिया है अगर वह मौजूद है तो उसमें स्विच कर देगा। तो ये दो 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 तरीके से ये वर्क करता है। ये हमने देख लिया। अभी Database को अगर डिलीट करना होता है कैसे करेंगे, इसके लिए आपको डीबी लिखना है डॉट ड्रॉप और Database, ड्रॉप Database का डी कैपिटल Database, और यहाँ पर आप लिखिए इस तरीके से पैरेंथेसिस, स्टार नहीं पैरेंथेसिस देना है, डीबी लिखा ड्रॉप और Database और इंटर प्रेस कर दीजिए। अभी तो आपको दिखेगा नहीं, मैं अगर इसको मैं अगर इंटर प्रेस करूँ, देखिए हमारा ये क्या था कि आपका जो टेस्ट Database है वो आपका डिलीट हो गया है, जो आपका टेस्ट Database है वो ड्रॉप्ड हो गया, यानी कि आपका ये वाला Database जिस पर अभी है ये हमारा डिलीट हो चुका है। तो ऐसे आपको दिखेगा नहीं because यहाँ पर भी हमारा लिस्ट नहीं हो रहा था ये, तो आपको इसे वैसे तो दिखेगा नहीं, बट ये हमारा डिलीट हो चुका है। इसको मैं एक बार लास्ट में और एक बार परफॉर्म करके आपको दिखा दूंगा Database डिलीट करने के एकदम लास्ट में, तब वहाँ पर आपको इसको नज़र में आएगा। तो अभी हम लोग इसको शो डीबीएस करें इसकी लिस्ट को देखने के लिए। देखिए यहाँ पर हमारा टेस्ट हमें पहले भी लिस्ट होकर दिखाई नहीं दे रहा था, अभी दिखाई नहीं दे रहा था, हम लोग इसमें वेरीफाई नहीं कर पा रहे कि एक्चुअली में ये हमारा डिलीट हुआ है या नहीं हुआ है। बट कोई नहीं, मैं आपको लास्ट में दिखा दूँ। इसको मैं हम लोग सी एल एस कर सकते हैं और सी एल एस करने से ये हमारा स्क्रीन क्लियर हो जाएगा। चलिए हम लोग स्विच करते हैं अपने Database में जो कि हमने बनाया हुआ है स्कूल डीबी, इस वाले में स्विच करके हम लोग अभी मैं आपको दिखाता हूँ एक Collection क्रिएट करके। Collection कैसे क्रिएट करते हैं वो देखिए। इसके लिए आपको लिखना पड़ता है डी बी डॉट और यहाँ पर Collection का जो भी आप नाम रखना चाहते हैं वह आप यहाँ पर लिखेंगे, जैसे मैं रखना चाहता हूँ स्टूडेंट। Collection मतलब क्या? Collection मतलब टेबल का नाम। ये हमारा Collection क्रिएट होएगा। अब इसमें आप कोई Document इंसर्ट करा दीजिए, तो इंसर्ट करने के लिए हम लोग लिखते हैं इंसर्ट वन, एक डेटा इससे हमें हमारा इंसर्ट होगा और यहाँ पर पैरेंथेसिस देना है, then curly open curly close, और यहाँ पर आप जैसे कि मैं देना चाहता हूँ नेम, तो मैं इसमें लिख दूंगा, मैं लिख दिया नेम और कॉलन दिया, फिर इसमें क्या है सोनम, तो सोनम दिया, ये सोनम हो गया, ठीक है। तो और ये हमारा काम हो जाता है। एक और मैं वैल्यू देता हूँ यहाँ पर एज, एज दे दिया और फिर कॉलन लिख कर मैंने 27 दे दिया। तो ये हमारा एक डेटा इंसर्ट हो जाएगा। देखिए इससे हम लोग सीख क्या रहे हैं, हम लोग सीख रहे हैं Collection क्रिएट करना, बट इसमें हमें हमारा दो काम हो रहा है। एक तो हमारा Collection क्रिएट हो जाएगा स्टूडेंट नाम से, दूसरा इसमें एक डेटा इंसर्ट हो जाएगा, यानी कि Document एक क्रिएट हो जाएगा जिसका फील्ड रहेगा पहला ये, दूसरा फील्ड रहेगा ये। तो Collection भी क्रिएट होगा और हमारा Document भी क्रिएट होगा इस कमांड से। तो ये एक पहला तरीका है जिससे आप Collection क्रिएट कर सकते हैं और साथ में आपका Document भी क्रिएट हो जाएगा। अगर मैं इसको इंटरप्रेस करता हूँ तो देखिए इसने कहा एक्नॉलेज ट्रू और इंसर्टेड आईडी इतना ऑब्जेक्ट, ये इसका आईडी बना होगा वह दिखा रहा है। अभी अगर हम लोग इसमें लिस्ट करते हैं शो DBS Database को लिस्ट करेंगे तो अब हमें यहाँ पर स्कूल डीबी दिखाई देगा, because इसमें अब एक Collection भी है और एक Document भी है, इसी से अब ये लिस्ट होकर आपको यहाँ पर दिखाई देना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये Collection क्रिएट करना और Collection के साथ ही हमने Document को भी इंसर्ट करना देख लिया। अभी हम लोग कुछ चीज़ें और यहाँ पर करते हैं। हम कुछ चीज़ें और से कहने का क्या मेरा मतलब है, ये पहला तरीका है Collection को क्रिएट करने का जिसमें आप Collection को क्रिएट करते हैं और साथ में Document भी क्रिएट करते हैं। दूसरा तरीका है जिसमें आप रूल्स डिफाइन कर सकते हैं अपने Collection का। तो ये तो पहला तरीका हो गया। इसको अगर हम लोग अभी के लिए, अच्छा स्टूडेंट नाम का एक Collection है हमारा, इसमें ये रहने देते हैं। दूसरा हम लोग यहाँ पर बनाते हैं टीचर नाम का एक टेबल, एक हम लोग Collection बनाएंगे। तो यहाँ पर आपको लिखना होता है डी बी डॉट, ये दूसरा तरीका है Collection को क्रिएट करने का, वह देखिए इस पर हम लोग डेटा इंसर्ट नहीं करेंगे, इसमें सिर्फ और सिर्फ हमारा Collection बनेगा विथ वैलिडेशन रूल। तो डी बी लिखना होता है, फिर क्रिएट लिखिए, देन Collection, स्पेल आपको सही लिखना है उसी तरीके से जिस केस में हमने मैंने लिखा हुआ है, ये Collection लिखा, then parenthesis open close, then इसका पहला जो पैरामीटर होता है वह आता है Collection का नाम। तो मैं मैं यहाँ पर लिखता हूँ टीचर, टीचर लिख दिया। अब यहाँ पर आपको पैरेंथेसिस ओपन क्लोज इस तरीके से ओपन क्लोज लिखिए, फिर आपको यहाँ पर लिखना होता है वैलिडेटर, वैलिडेटर, फिर कॉलन दीजिए, देन पैरेंथेसिस, पैरेंथेसिस नहीं, कर्ली ओपन क्लोज, फिर इसके अंदर में आपको लिखना होता है जेसन स्कीमा डॉलर सिंबल देकर आगे में, फिर इसमें कॉलन, फिर इसमें कर्ली ओपन क्लोज, फिर इसके अंदर में आपको लिखना होता है बीसन टाइप, टाइप का टी कैपिटल, और इसका वैल्यू आप लिखेंगे, ये क्या होगा हमारा एक ऑब्जेक्ट होगा, तो आपको यहाँ पर ऑब्जेक्ट लिखना होता है। और इसमें आप फिर आप वैलिडेशन देते हैं कि क्या क्या इसमें चीज़ें होंगी, जैसे कि रिक्वायर, मुझे इसको किस किस को रिक्वायर्ड बनाना है, किस किस फील्ड को। इसमें जो हम लोग ये Collection क्रिएट कर रहे हैं इसका पूरा स्ट्रक्चर मैं तैयार कर रहा हूँ। जैसे टेबल होता है कोई टीचर नाम को, उसमें बनाते हैं आईडी कॉलम होगा, फिर हमारा इसमें नेम कॉलम होगा, फिर इसमें एज कॉलम होगा, रोल कॉलम होगा, उसी तरह बनाते हैं ना, उसी तरीके से हम लोग यहाँ पर बना रहे हैं। लेकिन उसमें बना रहे हैं हम लोग, लेकिन इसमें हम लोग वैलिडेशन रूल दे रहे हैं कि हमारा रिक्वायर्ड कौन कौन सा फील्ड होता है। मैं चाहता हूँ कि रिक्वायर्ड हमारा क्या क्या हो, वो आपको लिखना पड़ता है स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर में। मैं चाहता हूँ कि इसमें एक नेम नाम का फील्ड होगा जो कि रिक्वायर्ड होगा, यानी कि इसका आपको वैल्यू देना ही पड़ेगा, नहीं देंगे डेटा इंसर्ट नहीं होगा।
उस तरीके से एक एज नाम का हमारा एक फील्ड होगा जिस पे आपको वैल्यू देना पड़ेगा, नहीं देंगे तो नहीं काम चलेगा। दूसरा हम लोग सैलरी कर देते हैं, नहीं सैलरी को हम लोग नहीं कंपलसरी बनाते हैं, ठीक है, सैलरी मैंने यहाँ पर नहीं लिखा, सिर्फ ये दो चीज़ें कंपलसरी हैं, आपको देनी पड़ेगी। ये लिखने के बाद अब स्क्वायर ब्रैकेट से बाहर आएंगे, फिर कॉमा देंगे, फिर प्रॉपर्टीज़, प्रॉपर्टीज़ के बाद कॉलन देना है और यहाँ पर कर्ली ओपन कर्ली क्लोज। Then इसके अंदर में आपको लिखना होता है एक पहला नेम, जो हमारा पहला फील्ड होगा वह नेम, नेम का आपको यहाँ पर देना है बीसॉन टाइप, तो बीसॉन टाइप ये हमारा हो जाएगा। किस टाइप का आपको इसमें वैल्यू लेना है वो आप यहाँ पर डिफाइन करते हैं। मुझे लेना है इसमें स्ट्रिंग, तो मैंने स्ट्रिंग लिख दिया, फिर, फिर इसमें कॉमा देना है। फिर आप इसमें चाहे तो डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर दे दे रहा हूँ, फिर आप ये ज़रूरी नहीं है, आप नहीं भी देंगे तो भी चलेगा। मैंने लिखा must be a string and is required, ये लिख दिया, ये पहला हमारा बन गया। अब इस कर्ली से बाहर आइए, कॉमा देकर दूसरा लिखिए, दूसरा हमारा एज फील्ड होगा, तो कर्ली ओपन कर्ली क्लोज, यहाँ पर बीसॉन टाइप वही सेम ही है, और बस यहाँ पर हमें इसको डेटा डेटा टाइप चेंज, ये एज है तो इसमें स्ट्रिंग नहीं लिखना, इंट लिखना, int is a data type का। इस तरीके से डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन लिखा, डिस्क्रिप्शन में क्या होगा, डिस्क्रिप्शन में हम लोग लिख देंगे must be an integer and is required, ये लिखना है, इतना ही लिखना है आपको। ओके, हमने टीचर के बाद कॉमा नहीं दिया, देखिए हमने सब शुरू में ही गलती कर दिया हुआ है। टीचर के बाद हमने यहाँ पर एक कॉमा नहीं लिखा जो कि हमें लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर आइए, टीचर के बाद यहाँ पर हमने कॉमा नहीं दिया, ये कॉमा लिखा। अभी हम लोग इसमें इंटरप्रेस करेंगे, देखिए हमारा ओके रिस्पॉन्स हमें मिल रहा है यहाँ पर, और ये हमारा Collection क्रिएट हो गया। अब इसमें देखना चाहें कि कौन कौन सा Collection हमने क्रिएट किया हुआ था, हमने दो Collection अभी तक क्रिएट किया हुआ है। पहला Collection हमारा था स्टूडेंट और दूसरा हमने अभी क्रिएट किया है टीचर। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, Show Collections आपको लिखना होता है, इससे आपको Collection दिखाई देगा। देखिए पहला हमने टीचर किया था, दूसरा हमने, माफ़ कीजिए, पहला हमने स्टूडेंट किया था, दूसरा हमने टीचर किया हुआ है। तो Collection दिखा देखना आपको कि कौन कौन सा Collection आपने क्रिएट किया हुआ है, तो वह उसके लिए आपको ये रन करना था क्वेरी। ये Collection मतलब क्या, टेबल्स, तो कौन कौन सा टेबल आपने क्रिएट किया हुआ। यहाँ हम लोग टेबल नहीं बोलते टेक्निकली, टेक्निकली हम लोग Collection ही इसको बोलते हैं MongoDB में। अभी अगर मान लीजिए कि इसमें हमने ये वैलिडेशन, अभी मैं इसको मान लीजिए क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। अब मुझे जानना है कि मेरा जो एक टेबल है, अभी Show Collections ऐसे हम बात करते हैं कि Collection है, टेबल नहीं बोलते, Collection बोलते हैं। मान लीजिए मुझे जानना है कि मेरा जो ये टीचर Collection है इसमें क्या क्या हमारा रूल था वह मुझे देखना है, क्योंकि मुझे पता नहीं है कि इसमें क्या रिक्वायर्ड है, क्या क्या चीज़ें हैं, वो सब मुझे तो पता नहीं है। मुझे देखनी पड़ेगी इसमें क्या रूल हमने डिफाइन किया था या फिर इसमें क्या डिफाइन किया था, वो हमें देखना पड़ेगा। तो कैसे देखेंगे वह देखिए, उसके लिए आपको क्या लिखना होता है, D B dot get collection infos, infos लिखना है। स्पेल सही तरीके से लिखिएगा वरना आपको मिल जाएगा एरर, ठीक है। हमने जैसे कि ओ वहाँ पर कैपिटल में लिख दिया था तो उससे हमें एरर मिल जाता। तो ये लिखना है, फिर आपको पैरेंथेसिस देना है, देन यहाँ पर कर्ली ओपन कर्ली क्लोज, और यहाँ पर नेम, नेम लिखने के बाद आप यहाँ पर लिखेंगे कौन से Collection का आपको डिटेल जानना है।
वैलिडेशन रूल जानना है तो स्पेसिफाई कीजिए उस Collection को। मुझे जानना है मान लीजिए टीचर को, तो मैंने टीचर लिखा और इंटर प्रेस किया तो ये मुझे सारा चीज़ बता देगा जो हमने डिफाइन किया था। अभी यहाँ स्ट्रक्चर करके बता, हमने ऊपर में देखिए इस तरीके से लिखा हुआ था जो कि अच्छे से दिखाई भी नहीं दे रहा था, बट यहाँ पर स्ट्रक्चर करके आपको दिखाता है। इस इस Collection का नाम हमने रखा था टीचर, देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसका टाइप है Collection और इसमें ऑप्शन क्या क्या है, वैलिडेटर हमने जेसन स्कीमा इसका बीसॉन टाइप दिया था ऑब्जेक्ट, फिर इसमें रिक्वायर्ड क्या क्या है नेम और एज, और इसमें प्रॉपर्टीज़ क्या क्या है। पहला प्रॉपर्टीज़ का नेम है जिस पे स्ट्रिंग हमने दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन ये है। इस तरीके से दूसरा हमारा एज है और इसका हमने टाइप दिया हुआ इंट और डिस्क्रिप्शन ये है, ठीक है जी। बाद में हमारा ये इन्फो है जिसमें रीड ओनली फॉल्स है और ये हमारा इंडेक्स वगैरह यहाँ पर नीचे थोड़ा सा जानकारी, बट हमारा जो रूल है वैलिडेशन रूल है वो हमें यहाँ पर दिखाई देता है। उस तरीके से अगर आपको स्टूडेंट का जानना है जिसको कि हमने इस तरीके से क्रिएट नहीं किया था, वो हमारे हमारा दूसरे पहला तरीका था Collection क्रिएट करने का, जिसमें हम लोग Collection भी क्रिएट करते थे और Document भी इंसर्ट करते थे, बट इसमें टीचर में हमने सिर्फ Collection को क्रिएट किया है, इसमें अभी तक कोई भी डेटा हमने नहीं डाला। तो स्टूडेंट को देखते हैं कि इसका क्या रूल हमें मिलता है डिफाइन किया हुआ। तो यहाँ पर आते हैं और इसमें वापस से हम लोग स्टूडेंट लिख देते हैं, स्टूडेंट और इंटरप्रेस किया तो इसका आप देखेंगे इसका कोई खास रूल नहीं, इसमें कोई भी वैलिडेशन रूल नहीं है। तो नेम इसका स्टूडेंट है, टाइप इसका Collection है, ऑप्शन में कोई वैलिडेशन रूल नहीं है, यानी कि आप इसमें इसके फील्ड्स में स्ट्रिंग डालें, इंटीजर डालें, इसको कोई उससे मतलब नहीं है। बट हमारे इस वाले में टीचर वाले Collection में इसमें वैलिडेशन है कि आपका ये तो दोनों रिक्वायर्ड है, ये दोनों आपको देना ही पड़ेगा, और ऊपर से आपका नेम प्रॉपर्टी जो होगा स्ट्रिंग होगा और एज आपका इंटीजर होना चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं होना चाहिए वरना आपका ये डेटा इंसर्ट नहीं होगा। तो सीएलएस कर देते हैं। तो ये हो गया कि कैसे वैलिडेशन रूल चेक करेंगे किसी भी Collection का। अभी किसी Collection को आपको डिलीट करना हो तो कैसे करेंगे, मान लीजिए कि डी बी डॉट मुझे Collection डिलीट करना है स्टूडेंट, स्टूडेंट लिखा और उस फिर आपको लिखना है डॉट ड्रॉप और इंटर प्रेस कीजिए। जैसे इंटर प्रेस करूँगा हमारा ट्रू हमें रिस्पॉन्स मिलेगा और हम लिख Show Collections अभी देखेंगे तो हमें सिर्फ टीचर मिलेगा, स्टूडेंट हमारा डिलीट हो चुका है। तो Collection डिलीट करने का तरीका ये हो गया। अब डेटा इंसर्ट कैसे करेंगे, हमने हमारा जो ये Collection है टीचर नाम का, इसमें अगर मुझे डेटा इंसर्ट करना है, इसमें कोई भी डेटा नहीं है। अगर डेटा रिट्रीव करने की बात करूँ तो डेटा रिट्रीव कैसे करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। आपको डी बी डॉट Collection का नाम यहाँ पर लिखेंगे तो टीचर और डॉट फाइंड, यहाँ पर हम लिखते हैं फाइंड, ठीक है, और इसमें एम्प्टी पैरेंथेसिस दीजिए और इंटर प्रेस कीजिए। देखिए कोई भी इस टीचर Collection में कोई भी Document नहीं है, यानी कोई भी डेटा नहीं है, तो हमें ये खाली दिखाई दे रहा है। तो इसमें डेटा इंसर्ट कैसे करेंगे, देखिए इंसर्ट कैसे करते हैं। इंसर्ट करने के लिए आपको क्या करना है, सिंगल डेटा अगर आपको इंसर्ट करना है तो आपको लिखना है डी बी डॉट Collection का नाम जिसमें आपको इंसर्ट करना है, मुझे टीचर में करना है डॉट इंसर्ट वन वन का ओ कैपिटल होना चाहिए, फिर पैरेंथेसिस, then यहाँ पर कर ली ओपन कर ली क्लोज, और यहाँ पर जो प्रॉपर्टीज़ हैं जो अपने ऊपर में डिफाइन की थी, जैसे मैंने इसमें किया है नेम और एज, तो ये दो चीज़ों की वैल्यू आपको यहाँ पर से देनी पड़ेगी। दोनों रिक्वायर्ड है तो आपको दोनों का देना पड़ेगा, एक सैलरी का भी मैं बनाना चाहता था बट बाद में मैंने बनाया नहीं उसको। आप देख सकते हैं कि दो ही मैंने इसमें दिया हुआ, नेम और एज। सैलरी का सैलरी वाला मैंने छोड़ दिया था। तो जो जो दो फील्ड हैं वह दोनों ही के दोनों ही रिक्वायर्ड हैं, तो आपको दोनों का वैल्यू देना पड़ेगा, अदरवाइज आपका ये इंसर्ट नहीं होगा। सो हम लोग यहाँ पर पहला देते हैं नेम, नेम लिखा, और इसमें हम लोग इस तरीके से भी लिख सकते हैं बिना नेम को कॉट में लिखे हुए। और मैं इसको नाम दे देता हूँ मैं सोनम लिखा, और फिर इसको एज देते हैं, एज कितना हो जाएगा इसका जो भी 27 दे देता हूँ मैं। और ये सिंगल डेटा इंसर्ट करना तो आप इस तरीके से इंसर्ट कर सकते हैं। आपको सिंपली क्या करना है, एंटर प्रेस करना है और ये एक्नॉलेज करेगा ट्रू और हमारी इंसर्टेड आईडी हमें ये दे देगा रिटर्न में। इसको देखेंगे कैसे कि हमारा डेटा इंसर्ट हुआ या नहीं, बस अभी जो मैंने बताया था बिल्कुल वही फॉलो करना है, जिसमें लिखते हैं टी डी बी Collection का नाम टीचर और फाइंड, ये लिखकर एंटर प्रेस कीजिए और आपको जो भी डेटा आपका है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। देखिए हमारा अभी ये डेटा था, ये जो आईडी है ये ऑटो जनरेट होता है, यह है हेक्साडेसिमल नंबर I think, तो ये हमारा ऑटो जनरेट होगा। हमने सिर्फ ये दो चीज़ें दी हुई थी। इस तरीके से आप सिंगल सिंगल डेटा इस तर, इस तरीके से इंसर्ट कर सकते हैं इसमें। अगर आपको मल्टीपल डेटा इंसर्ट करना हो एक साथ, तो एक से अधिक अगर इंसर्ट करना तो उसके लिए आप क्या करते हैं, उसके लिए आपको लिखना पड़ता है डी बी डॉट Collection का नाम, जैसे टीचर है तो teacher dot insert many, many का एम कैपिटल और यहाँ पर parenthesis, then square bracket, square bracket के अंदर में कर्ली ओपन कर्ली क्लोज, और यहाँ पर आप लिखते जाएंगे एक एक करके सारी चीज़ें, जैसे कि नेम पहला लिख के दिखाता हूँ मैं, मैं लिख दिया राहुल, और इसका एज भी हमें देना है तो एज इसका मैंने लिख दिया 29। ये हमारा पहला डेटा, पहला डेटा हो गया। दूसरा डेटा, डेटा मीन्स Document, ये लोग Document का डेटा लिख रहे हैं, ये हमारा क्या है, Document है, जिसका ये पहला फील्ड हो गया, ये दूसरा फील्ड। अब एक दूसरा Document हम लोग लिखेंगे जो कि इस Collection में जाकर हमारा इंसर्ट होगा। कर्ली ओपन कर्ली क्लोज लिखा, वही लिखना है नेम, और इसमें नाम हम लोग दे देते हैं सुमित, और एज, एज हम लोग दे देंगे मान लीजिए कि 24। तो दो डेटा हमने दे दिया, आप कॉमा देकर और भी लिख सकते हैं, जितनी मर्जी उतनी आप चाहें तो लिख सकते हैं। हम लोग इंटर प्रेस करते हैं, देखिए दो हमारे पास एक्नॉलेज यहाँ पर ट्रू आ गया और दो ऑब्जेक्ट हमारे क्रिएट हो गया। हम लोग सारा डेटा देखते हैं इस चीज़ की मदद से, तो हम लोग इसको फिर से फाइंड करते हैं। देखिए हमारा डेटा हमें दिखाई दे रहा है। तो ये पहला डेटा हमने सोनम इंसर्ट किया था, फिर दूसरा राहुल, फिर तीसरा सुमित, हमें ये दिखाई दिया और आईडी हमारा ऑटो जनरेट हो रहा है यहाँ पर। बहुत अच्छी बात है। अभी अगर एक डेटा आपको रिट्रीव करना, अभी आप ये रन करते हैं, इंसर्ट का काम खत्म हो गया, एक करना तो इंसर्ट वन, मेनी करना तो इंसर्ट मेनी, ये हमारा काम खत्म। अब रिट्रीव करने की बात करते हैं, अगर आपको सभी रिट्रीव करना है तो आप ये रन करेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसके अलावा आपको ये कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग इसमें प्रीटी लगाते हैं, एक और प्रीटी फंक्शन होता है इसमें, दिखाता हूँ आपको, डॉट प्रीटी प्रीटी इस तरीके से, इस तरीके से भी लगाते हैं लोग, जैसे प्रीटीफाई होकर ये दिखता है, बट अभी आपको ऐसे ही बढ़िया सा दिख रहा है तो प्रीटी इसमें लगाने की आवश्यकता नहीं है। तो ये सभी डेटा अगर आपको दिखाना तो आपको ये रन करना है, ये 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 कहें या फिर ये कहें, जितने भी Document है हमारे पास, हमारे Collection के अंदर जितने भी Document है सभी को अगर आपको दिखाना हो तो आप फाइंड डॉट फाइंड का यूज़ करते हैं, डीबी डॉट Collection का नाम फिर डॉट फाइंड। अगर एक डेटा दिखाना हो तो वह उसके लिए आप क्या करेंगे, उसके लिए आपको डीबी डॉट Collection का नाम जो कि टीचर है हमारे केस में, डॉट फाइंड वन, वन का ओ कैपिटल then parenthesis और इंटरप्रेस किया तो आपको एक डेटा सिर्फ दिखाई देगा जो कि इसको पहले मिलेगा, वो आपको ये दिखा देगा। तो ऑल देखने के लिए ये लिखिए और एक देखना हो तो फाइंड वन का यूज़ कीजिए। अभी देखिए कि अगर आपको डेट लिमिट करना हो, यानी कि मुझे जैसे कि हमारा ऑल करने पर तीन दिखाई देता है बट मुझे दो चाहिए, एक के लिए तो हम लोगों के पास फाइंड वन है बट मुझे दो चाहिए, तो दो कैसे निकालेंगे, लिमिट कैसे करना है, रिट्रीव करेंगे Document को, उसको लिमिट कैसे करेंगे वो देखिए। उसके लिए आपको लिखना पड़ता है डी बी डॉट, मैं इसको सी एल एस कर लेता हूँ, डी बी डॉट Collection का नाम टीचर है तो टीचर लिखा, डॉट फाइंड, इससे हमारा सारा चला आएगा बट यहाँ पर हम लोग लिमिट कर देंगे, लिमिट का यूज़ करके, तो लिमिट लिखा और कितना लिमिट मान लीजिए दो लिख दिया, इंटरप्रेस करेंगे तो दो जो हमारे Document होंगे उसी का डेटा आपको देखने को मिलेगा। कुछ तरीके से आप लिमिट कर सकते हैं अगर आप लिमिट करना चाहें तो। तो ये रिट्रीव करने की बात होगी। अभी एक और चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, अगर किसी फील्ड के बेस पर अगर आपको डेटा रिट्रीव करना है, फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि सोनम जिसका नाम है उसका डेटा सिर्फ मुझे दिखे, फिर राहुल जिसका नाम उसका डेटा मुझे दिखे, फिर सुमित जिसका नाम है सिर्फ वह डेटा मुझे दिखे। सभी सभी डेटा पहले मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देखिए हमारे पास इतने सारे डेटा है बट मैं फील्ड के नाम के बेस पर डेटा निकालना चाहता हूँ। फॉर एग्जांपल मुझे राहुल का डेटा सिर्फ देखना तो कैसे देखेंगे वह देखिए, आपको लिखना होगा डी बी डॉट जो Collection का नाम होगा वह टीचर डॉट फाइंड और पेरेंथेसिस इसमें डॉट लिखना है, कॉमा नहीं, कर्ली ओपन कर्ली क्लोज, और यहाँ पर आपको उस फील्ड का नाम लिखना है जैसे नेम, और नेम में क्या है सोनम, सोनम लिखा, और यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं कुछ नहीं, बस इसमें इंटर प्रेस कीजिए तो जिसका भी जिसके भी नेम फील्ड में सोनम वैल्यू होगा वह आपको मिल जाएगा। यहाँ पर एक और डेटा इंसर्ट कर दें हम लोग और इस क्वेरी को एक और बार रन करके मैं आपको दिखाऊंगा, जस्ट अ मिनट। तो इंसर्ट करना, इंसर्ट करने के लिए क्या करना होता है आप सभी को पता है, डीबी लिखना है डॉट टीचर Collection का नाम, फिर इंसर्ट वन मुझे करना है, एक इंसर्ट तो मैंने एक लिखा, फिर हमें यहाँ पर कर्ली ओपन कर्ली क्लोज और मुझे नेम, नेम में मुझे लिखना है यहाँ पर कुणाल लिख दिया मैंने, और एज मैं यहाँ पर दे रहा हूँ कितना ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन दिया और इंटर प्रेस कर दिया। तो एक डेटा हमारा इंसर्ट हो गया। अब इसको कर देते हैं C L G C L S और इसको सारे डेटा को पहले दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए हमारे पास चार डेटा है। मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि उस उसका डेटा निकाल के मुझे दो जिसका जिसकी एज है ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन है सोनम की और कुणाल की, ये दो दो डेटा मुझे दिखाई देगा। तो उसको कैसे करते हैं वो देखिए, तो हम लोग इसमें डी बी लिखेंगे डॉट Collection का नाम टीचर डॉट फाइंड, और यहाँ पर हम लोग पैरेंथेसिस ओपन क्लोज के अंदर में कर्ली ओपन कर्ली क्लोज, उसके अंदर में हम लोग लिखेंगे एज जिसका भी ट्वेंटी सेवन है। तो ये हमने कहा हमने कहा कि टीचर Collection के अंदर में वैसे डेटा को फाइंड करो जिसका एज ट्वेंटी सेवन हो, और इसको इंटरप्रेस कीजिए तो देखिए एज है सोनम का ट्वेंटी सेवन, तो ये हमें मिलता है यहाँ पर। इसके बाद कुणाल का ट्वेंटी सेवन है तो कुणाल भी हमें यहाँ मिल जाता है ट्वेंटी सेवन। इस तरीके से आप फील्ड के बेस पर क्वेरीज कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। तो ये हो गया, इंसर्ट देख लिया, रिट्रीव कैसे करना है वह देख लिया। अब देखिए कि अपडेट कैसे करना है। हम लोग सी आर ई ओ डी देख रहे हैं तो क्रिएट हमने देख लिया, अगर रीड भी हमने देख लिया, अब हम लोग अपडेट देखेंगे, फिर मैं आपको डिलीट दिखाऊंगा। तो चलिए अपडेट देखते हैं। अपडेट कैसे करते हैं वह देखिए। अगर सिंगल डेटा अगर आपको अपडेट करना है तो कैसे करेंगे, डीबी लिखिए teacher dot update one, update का स्पेल हमने गलत लिख दिया, अपडेट वन, वन का ओ कैपिटल होना चाहिए। और सबसे पहले आप लिखते हैं इसका फर्स्ट पैरामीटर होता है कर्ली ओपन कर्ली क्लोज के अंदर में, ये होता है फिल्टर, यानी कि किस चीज़ के से ये टारगेट करेगा कि किसको करना है अपडेट। तो मैंने यहाँ पर दे दिया कि एज, एज नहीं देते हैं, नेम देते हैं, एज नेम कुछ भी दे सकते हैं। मैंने इसमें दिया कि नेम जिसका भी राहुल है, ये मैं देता हूँ, जिसका भी एज, माफ़ कीजिए, जिसका भी नेम राहुल है, उसका क्या करना है, उसका आपको सेट करना है। क्या सेट करना है, सेट करने के आपको डॉलर सिंबल के साथ लिखना है सेट, उसके बाद कॉलन, फिर कर्ली ओपन कर्ली क्लोज, और यहाँ पर जो भी आपको सेट करना है वो आप लिख सकते हैं। जैसे मुझे नेम इसका चेंज करना है तो मैं इसका नेम चेंज करता हूँ, राहुल की जगह पर मैं कर देता हूँ जैक। तो ये मेरा, अब मैं यहाँ एज भी इसका चेंज कर सकता हूँ अगर मैं इस तरीके से चाहूँ तो। मान लीजिए मैं लिखता हूँ फिफ्टी, लिख दिया। नहीं करना चाहूँ दोनों तो नहीं करूँगा, अगर एक ही करना है सिर्फ नेम चेंज करना तो मैं सिर्फ नेम को अपडेट करूँगा, एज को करने की आवश्यकता नहीं। लेकिन दोनों ही करना है मुझे तो मैंने यहाँ दोनों लिख दिया। मैंने इसमें कहा कि पहले ये क्या करेगा, अपडेट वन पहले क्या करेगा, यहाँ जो फर्स्ट पैरामीटर इसके बेस पर देखेगा कि किसका, किसके नेम फील्ड में वैल्यू है राहुल, उसको मिल जाएगा ये। तो इसको, इस ऑब्जेक्ट को पहले ये फाइंड कर लेगा। अब इसमें ये अपडेट करेगा, ये ये सेट करेगा। तो नेम में क्या कर देगा, राहुल की जगह पर जैक, और एज हमने फिफ्टी दिया हुआ तो एज की जगह पर कर देगा फिफ्टी। ये अपडेट करने का तरीका हम लोग इसको करते हैं इंटरप्रेस। देखिए इसने क्या किया, एक्नॉलेज किया ट्रू, इंसर्टेड आईडी नल, और मैच्ड वन, मॉडिफाइड काउंट वन, और अपसर्टेड काउंट ज़ीरो। अभी मैं आपको डेटा दिखाता हूँ, ये सारी चीज़ें देखिएगा। राहुल की जगह पर आपको जैक लिखा मिलेगा और ये ट्वेंटी नाइन की जगह पर आपको फिफ्टी मिलेगा। इसको करते हैं सी एल एस और फाइंड कर लेते हैं सभी को। देखिए हमारा ये चेंज हो गया, ठीक है। तो ये सिंगल अपडेट करने का तरीका हो गया। बस अपडेट वन में आपको ये ध्यान में रखना है कि पहला जिसका पैरामीटर तो वो फिल्टर करता है या फिर ऑब्जेक्ट को फाइंड करता है कि किसको अपडेट करना है, और दूसरा जो हम लोग इसका इसमें पैरामीटर देते हैं वो होता है हमारा नया वैल्यू कि किस वैल्यू से उसको रिप्लेस करना है या फिर किस वैल्यू से उसको अपडेट करना है। ये सिंगल अपडेट करना होता है। अगर मान लीजिए कि मल्टीपल हमें अपडेट करना हो तो कैसे करेंगे, उसके लिए आपको D B dot teacher dot update many, many का एम कैपिटल ऐसा लिखना होता है। फिर यहाँ पर आप एक एक कर्ली ओपन कर्ली क्लोज, मान लीजिए कि एज जिसका भी 27 है तो 27 दो लोगों का एज है, तो ये मल्टीपल हम लोग कर रहे हैं तो दो लोगों का एज यहाँ पर मिल जाएगा। ये फिल्टर कर लेगा, फिर कॉमा दिया और क्या सेट करना है वो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे, तो डॉलर सिंबल सेट लिखा और इसमें सिर्फ हम लोग कर्ली ओपन कर्ली क्लोज और इसमें नेम सिर्फ चेंज कर देता हूँ, दोनों का नाम मैं सेम कर देता हूँ। यहाँ पर नाम हम लोग चेंज कर देंगे, क्या समीर कर देते हैं। तो इसने क्या कहा, ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि एज जिसका भी 27 है, एक एज 27 इसका है सोनम का और एक कुणाल का। तो इसमें क्या करना है, एज पहले 27 किसका किसका फाइंड करो, तो ये एक फाइंड हो जाएगा, फिर ये एक फाइंड हो जाएगा, दो चीज़ें फाइंड हो जाएगी। अब उसके नेम वैल्यू में समीर सेट कर देना, तो सोनम की जगह पर समीर आ जाएगा और कुणाल की जगह पर भी समीर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये मल्टीपल हम लोग अपडेट कर रहे हैं। अभी इसमें हम लोग इंटर प्रेस करते हैं, आपकी जगह एक कर्ली हमसे मिस हो गया यहाँ पर, ये देखिए कर्ली हमने यहाँ पर मिस किया हुआ है। तो एज 27 दे दिया और ये दो कर्ली यहाँ से, इसका कर्ली है ये वाला, इसका कर्ली है ये, और आई थिंक ये कर्ली एक बेकार का हो गया। तो अभी हमारा ये अपडेट हो जाना चाहिए। तो 27 जिसका भी होगा उसकी जगह पर आपको समीर देखने को मिलेगा। इसके लिए हमें फाइंड कर लेते हैं। देखिए अभी आपको दिखाई देगा ये ये समीर हो गया, जो कि नाम बड़ा हो गया, इसी वजह से ये अलग अलग लाइन में आपको दिखाई दे रहा है, ये समीर हो गया और यहाँ पर भी ये समीर हो गया। ओके जी, नाम बड़ा हो गया, ये लेटर थोड़ा ज़्यादा हो गया, इस वजह से ये अलग अलग लाइन में दिखाई दे रहा है, एक लाइन में ये ले नहीं रहा। ओके, तो ये हमारा बढ़िया तरीके से हमारा हो गया। अगर इसको प्रीटीफाई करूँ मैं, प्रीटी लिख कर अगर रन करूँ तो देखिए अगर सब कुछ हो जाए बढ़िया तरीके से, तो नहीं हो रहा, ऐसे ही दिखाई दे रहा है। कोई नहीं, हमें हमारा काम हो गया, यानी कि हमारा मल्टीपल अपडेट हम लोगों ने देख लिया। अभी हम इसको कर देते हैं क्लियर। अब देखिए डिलीट करने की बात अगर हम लोग करें तो अगर आपको एक Document डिलीट करना है अपने Collection में से तो कैसे करेंगे। सारे Document पहले दिखा देता हूँ, फिर हम लोग देखेंगे। देखिए ये सारे हमारे पास Document है। अब डिलीट करने की बात करते हैं, अगर मुझे इसको डिलीट करना है तो कैसे करूँगा वो देखिए, या फिर मैं आपको दिखाता हूँ ये जैक को डिलीट कैसे करेंगे, ठीक है, क्योंकि पहले आपको सिंगल डिलीट दिखा दूँ, फिर मल्टीपल डिलीट दिखाऊंगा, तब ये दिखाऊंगा। किसी पहले एक डिलीट करना देखिए, तो यहाँ पर लिखते हैं D B dot teacher dot delete one one का ओ कैपिटल, और यहाँ पर आपको लिखना होता है कि किसको डिलीट करना है, किस बेस पर मुझे करना है, जिसकी भी एज है 50 उसको डिलीट कर दो। तो यहाँ पर इंटर प्रेस करेंगे, ये एक्नॉलेज ट्रू करेगा और डिलीटेड काउंट 1 कर देगा, यानी कि जैक हमारा 50 ये डिलीट हो चुका है। अभी मैं इसको सभी को दिखाता हूँ आपको फाइंड करके। देखिए जैक आपको दिखाई नहीं देगा, आपको यहाँ पर एक समीर दिखाई देता है, यहाँ पर एक सुमित है और यहाँ पर एक समीर है। हमारा जैक डिलीट हो चुका है। मल्टीपल डिलीट अगर आपको करना है, मल्टीपल Document आपको डिलीट करना है तो कैसे करें, जैसे कि जिसकी भी एज 27 होगी, इसकी भी है और इसकी भी है, तो दोनों ही मुझे डिलीट करना है एक साथ, तो कैसे करूँगा, उसके लिए D B dot teacher dot delete मेनी, मेनी का एम कैपिटल, और यहाँ पर आपको लिखना है कर्ली ओपन कर्ली क्लोज एज 27, ये लिखा इंटर प्रेस किया तो देखिए हमें डिलीटेड काउंट दिखाई देता है 2, यानी कि दो हमारा डिलीट हो गया। और अभी हम लोग इसमें फाइंड करें तो हमें सिर्फ एक डेटा दिखेगा सुमित का, बाकी सारी चीज़ें डिलीट हो चुकी हैं। तो ये हो गया डिलीट करने का। देखा हमने सी आर यू डी देख लिया, हमने क्रिएट करना सीखा, रीड करना या रिट्रीव करना सीखा, अपडेट करना सीखा और हमने डिलीट करना भी सीखा। तो इतना अगर आपने सीख लिया MongoDB में तो आप बहुत ही अच्छी जानकारी आपको मिल चुकी है। और, और अब आप उस इस इसको आप एक्सप्रेस में यूज़ कर सकते हैं या फिर जो भी है जहाँ आप इसको यूज़ करना चाहे वहाँ पर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे वो आप पाइथन में यूज़ करना चाहें या फिर आप किसी भी लैंग्वेज में यूज़ करना चाहें बैकएंड में या फिर कहीं भी सर्वर साइड में, तो आप इसका आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपने ये अच्छे तरीके से समझ लिया सी आर यू डी। तो बाकी कुछ चीज़ें हैं जो आपको वहीं पर उसी के दौरान आपको सिखा दी जाती हैं, because वहाँ भी आपको प्लगइन और पैकेजेस मिलती हैं इसको यूज़ करने का, और वहाँ भी थोड़ा सा आपको जानकारी मिल जाएगा। एक और लास्ट चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ, जो मैंने आपको कहा था कि मैं लास्ट में डी बी आपको डिलीट करके दिखा दूंगा। जैसे कि अभी अगर हम लोग करते हैं शो, इसको सी एल एस कर देता हूँ पहले, शो डी बी एस, इससे हमारा Database कौन कौन सा है वो हमें दिखता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि स्कूल डी बी हमें दिखाई देता है। अगर मैं Database डिलीट करता हूँ यहाँ से, जैसे कि डिलीट करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, इसमें डी बी लिखना होता है, फिर ड्रॉप और Database, जिस Database को डिलीट करना है उसके अंदर में पहले आपको जाना है, स्विच करना है, तो उसके अंदर में ही मैं हूँ, और ड्रॉप Database लिखिए, Database का डी कैपिटल होना चाहिए और parenthesis D B dot drop database enter press कीजिए और हमारा ये जो Database है ड्रॉप हो गया। अभी हम लोग इसमें अगर लिखेंगे show D B S enter press करेंगे तो देखिए हमें स्कूल डी बी दिखाई नहीं देगा क्योंकि वो डिलीट हो गया। तो ये मैंने शुरू में आपको दिखाया था, बट वहाँ पर आपको एग्जैक्टली इस तरीके से दिखा नहीं था कि अभी है, डिलीट करने के बाद नहीं है, ऐसा दिख नहीं रहा था किसी कारण से, तो मैंने कारण भी आपको बताया था, लेकिन अभी आपको क्लियरली यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसको क्विट कैसे करेंगे, क्विट करना तो मैंने सिखाया नहीं आपको। इसको क्विट करने के लिए आपको क्विट लिखना है और इंटर, इंटर प्रेस करेंगे तो ये हमारा इससे बाहर चलाएगा। MongoDB जो Mongo एस एच का हमारा शेल है उससे ये बाहर चलाएगा। फिर आप यहाँ पर फिर से वापस से जाना है तो Mongo एस एच, फिर ये वापस से चला जाएगा। देखिए टेस्ट वाले में जो डिफ़ॉल्ट इसका रहता है उस पर चला जाता है। फिर आप यूज़ करके किसी में भी जा सकते हैं। फिर से क्विट करना तो क्विट कर सकते हैं, इस तरीके से क्विट हो जाएगा। और वापस से जाना तो वापस से आप जा सकते हैं। कुछ लोग कंट्रोल सी भी प्रेस करते हैं इस तरीके से, कंट्रोल सी कंट्रोल सी दो बार, तो ये इससे भी आपका ये हो जाता है। आप यहाँ पर देख पढ़ भी सकते हैं कि to exit press control C again और कंट्रोल डी और टाइप डॉट एग्जिट, जैसे चाहें वैसे आप इसको एग्जिट कर सकते हैं। सो गाइस, उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा।
अगर थोड़ा सा डाउट है आपके पास, अगर कोई मन में कुछ भी डाउट है तो आप उसको इस वीडियो को एक बार और देख लीजिएगा ताकि आपके मन में कोई डाउट है। कुछ ज़्यादा कुछ है नहीं, बस हमने C C R U D ही देखा हुआ है और कुछ क्वेरीज करनी सीखी हुई है एक्स्ट्रा लिमिट वगैरह, बस उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। इसके अलावा मैं बेहद ही जल्द इसका एक पूरा कंप्लीट प्लेलिस्ट बनाऊंगा, एक एक टॉपिक जिस पे हम लोग देखेंगे, एग्रीगेशन वगैरह सब कुछ देखेंगे। लेकिन उसकी अभी आपका आवश्यकता नहीं है। अगर आप एम ई आर एन या फिर एम ई एन या फिर M E M E V N ये सारे स्टैक फॉलो करना चाहते हैं, इवन आप पाइथन में भी इसका यूज़ करना चाहते हैं, जेंगो के साथ यूज़ करना चाहें या फिर लारावेल के साथ, किसी के साथ भी अगर यूज़ करना चाहें तो वहाँ पर भी आप इस वीडियो को फॉलो करने के बाद आसानी से इसका यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आपको डीपली नॉलेज चाहिए तो उसका मैं उसके लिए मैं आपको एक, एक अलग से प्लेलिस्ट इसका क्रिएट करके दे दूंगा, जहाँ पर आपको अच्छे तरीके से जानकारी मिलेगी, मतलब और डीपली। बट वहाँ पर कोई भी लैंग्वेज स्पेसिफिक नहीं रहेगा, उस पर सिर्फ और सिर्फ हम लोग MongoDB देखेंगे, उसको किसी से भी कनेक्ट नहीं करेंगे, ना तो एक्सप्रेस से, ना ही जेंगो से, ना किसी से नहीं, ठीक है। बट ये क्रैश कोर्स काफ़ी है। अब आप इसको देखने के बाद MongoDB को यूज़ करना चाहें एक्सप्रेस के साथ तो आप वह कर सकते हैं काम। अगर आप करना चाहते हैं जेंगो के साथ तब वह भी कर सकते हैं, या फिर किसी अदर के साथ आपको करना हो तो आप बड़ी आसानी से कर पाएंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।